हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का ना नौ बज रहा है, सवा नौ का लगभग हो रहा है और अभी मेरा ना दिन की शुरुआत हो रही है। दो दिन से मेरी तबीयत ख़राब थी तो दवा खा खा के बस टिके हुए थे। घर में सभी लोग मिलके ना काम वाम कर रहे थे। इधर आप देखेंगे तो ये बैठे हुए हैं, ये देखिए, और नाश्ते के लिए सब कोई वेट कर रहा है। इधर जिया भी पढ़ रही है, साथ में ना खाने खाने का नहीं, नाश्ते के लिए ना वेट कर रही है, क्योंकि किचन में तो आने का मन ही नहीं करता है, क्योंकि अभी ना इतना किचन फैला हुआ है कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ से शुरू करें और कहाँ से एंड। तो यहाँ पे दूध चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। इनको ना टोस्ट और दूध खाएंगे। रात में बनाए थे मटर मेथी मलाई, तो थोड़ा सा वो है जिया के लिए गर्म कर दिए और रोटी बनाएंगे और जिया को ना रोटी और ये सब देंगे। तो चलिए व्लॉग का स्टार्ट तो कम से कम हम बोले जैसे भी है बन जाए, स्टार्ट हो जाए, यही है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से। तो चलिए काम स्टार्ट करते हैं। अब तो अपने वापस रूटीन में आना ही पड़ेगा, काम तो करना ही पड़ेगा। और वैसे हकीकत ये है ना कि हम लेडीज़ के साथ तो क्या है कि जब तबीयत ख़राब होती है ना तो बस यही दुआ करते हैं कि जल्दी से ठीक हो जाए, हम लोग अपना काम पकड़ लें। खाली बैठने की आदत नहीं होती है ना, तो और भी बोरियत जैसा लगता है, नींद तो आती नहीं है ना आराम करने का मन करता है। तो बस अच्छा लग रहा है कि हाँ काम अपना स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे दूध निकाल दिए हैं और इनके लिए टोस्ट निकाल देते हैं। टोस्ट ना ये मेरे लिए लेकर आए थे कि मुझे बार बार जो गैस की जो प्रॉब्लम हो जाती है ना, तो ये बोलते हैं कि चाय के साथ तुम टोस्ट ही खा लो। एक टोस्ट को कि मुझे बिस्किट नहीं पसंद है, जैसा कि आप लोग को पता ही है। लेकिन फिर भी ना जब हम चाय निकालते हैं तो हम टोस्ट ले जाना ही भूल जाते हैं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। और उसके बाद फिर चाय पी लेते हैं तो फिर दिक्कत हो जाता है। अभी तो ठंड का टाइम है तो उतना पता नहीं चल रहा है, लेकिन हाँ जब गर्मी होती है ना तो गर्मियों में ज़्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है। चलिए तो यहाँ पे जिया के लिए रोटी बना लेते हैं। दूध जब चढ़ाए थे ना तो उसी में जब दूध खौल गया था तो तावा भी चढ़ा दिए थे, तो तावा गर्म हो चुका है। साथ में मेथी मटर मलाई जो रेसिपी बनाए थे बहुत ही ज़्यादा यमी, और मेरे घर में ना सबको बहुत पसंद आती है। अभी ठंड का टाइम है ना तो मेथी अभी आपको मिल जाएगा, जो भी खाना है ना ये अभी ही खा लीजिए, फिर तो साल भर बाद ही आपको मिलने वाला है। तो जो सीज़न वाली जो सब्जियाँ होती है, साग होती है, उसका फुल एकदम इंजॉय करना चाहिए। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मेरे सेकंड वाले चैनल पे मैंने अपलोड कर दिया, तो आप वहां से जाके रेसिपी देख सकते हैं, सीख सकते हैं, बना के देखिए, बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। तो ये वाली जो रेसिपी है इसके साथ ना जिया को केचप की ज़रूरत, चाहे ये हो चाहे पनीर बने, कुछ भी हो, तो जिया को ना साथ में थोड़ा सा केचप ज़रूर चाहिए, उसमें लगा के खाती है ना तो उसको वही पसंद आता है।
तो बस यहाँ पे रोटी भी बन चुकी है और उसको दे देते हैं नाश्ता करने के लिए। तो सबको दे चुके हैं, अभी हम नाश्ता नहीं किए, हमको अभी टाइम है क्योंकि अभी हम ब्रश भी नहीं किए और हम अपने लिए रोटी नहीं बनाए। रीज़न ये कि रात की ना एक रोटी बची हुई थी तो हम सोचे ना हम वही खा लेंगे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, तो यहाँ पे घरेलू इलाज चल रहा है। मेरे दांत में ना ठंड के टाइम में क्या होता है ना, ठंडा गर्म जो पानी लगता है ना तो उससे कनकनाहट सी होती है। तो मैं ठंड के टाइम में ना ये हल्दी नमक और सरसों के तेल से ही ब्रश करते हैं तो उससे काफ़ी रिलैक्स हो जाता है। आप इसे आजमा सकते हैं, बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे नाश्ता वास्ता करने के बाद ना ये एक्सरसाइज करें। ये एक्सरसाइज आप नाश्ता खाना <laughs> खाने के बाद ना ये आप कर सकते हैं, इससे ना आपका हाजमा अच्छा हो सकता है और आप जो भी खाएंगे बहुत जल्दी हजम हो जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये पता नहीं क्या कर रहे हैं, ऐसा आजमाइएगा भी मत। तो अभी ना सुबह का दस साढ़े दस हो रहा था, लेकिन बाहर का मौसम देख लीजिए। तो दो दिन से ना धूप नहीं निकली है और जैसे ही दर-, दरवाज़ा खोलिए ना या बाहर निकलिए तो ऐसा लगता है ना कि ठंडी ठंडी जो हवा ना सन्न सन्न मारता रहता है कि बहुत ज़्यादा खतरनाक वाला ठंड पड़ रहा है। और यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही पड़ रहा है क्योंकि खुला एरिया है ना इसलिए। और हम लोग का तो और भी इस तरफ से ना पीछे की तरफ से काफ़ी ठंडी ठंडी हवा आती है क्योंकि इधर कोई घर और नहीं बना है। तो ये देखिए चाहे कितनी भी ठंड हो लेकिन सुबह सुबह ऐसे खड़े होके ना व्यू देखने में ना मज़ा ही कुछ आता है। और कोहरा बहुत है लेकिन ना फ़ोन में उतना पता नहीं चला, लेकिन है कोहरा है। तो अभी दोपहर का ना साढ़े बारह हो चुका है और उसके बाद अब मेरा काम स्टार्ट हो रहा है। अभी तक हम खाना भी नहीं बनाए हैं और कोई भी काम नहीं हुआ। जो उस समय जो सुबह हो गया तो हो गया और फिर अभी हम छत पर आ रहे हैं। रीज़न ये है कि आज पहली बात तो ये कि साल का ना लास्ट दिन है। ये साल वैसे भी हम लोग के लिए ना आ, मिली वाला जैसा था, अच्छा भी था बुरा भी था। तो बुरा हमको ऐसा लगा कि इस साल में ज़्यादा ही कुछ, और जाते जाते भी एक बुरा हो गया। अभी सुबह हम लोग सब लोग बैठे हुए थे और ये मार्केट ही गए थे, तब वहाँ से कॉल किए कि हम ये हॉस्पिटल से बोल रहे थे, जो छोटा वाला देवर है ना तो उसका एक्सीडेंट हो गया, उसे चोट लग गई। तो बस हम लोग सुने और सब लोग भाग गए। और जैसा कि है जाहिर सी बात है कि हस्बैंड को चोट लगेगा तो वाइफ तो रोएगी। हम लोग सब लोग खूब रो रहे थे और चोट लग भी गई है उसे, अच्छी खासी चोट लगी है। तो हम लोग वहीं पर थे तो अभी आए हैं। तो अब मेरा काम स्टार्ट हो रहा है। तो ये है ना कि ये साल चलिए जान जाते जाते भी ना एक जख्म और दे के जा, बस अल्लाह का यही करम है, शुक्र है कि भाई ज़्यादा चोट नहीं लगी। चोट तो लगी है लेकिन बस ये है कि ठीक ठाक है, ज़्यादा चोट नहीं लगी है ये। तो यहाँ पे जीसू का भी कॉल आया था, तो हम सबको बात बता रहे थे कि हाँ कैसा, अब जिसका भी सुनिए तो कॉल तो आता ही है ना। तो ये शाम का टाइम है, वॉशिंग मशीन का सारा काम हो चुका था, गेहूँ ना हम आधा ही बीने थे और उसके बाद इधर उधर में लग गए ना, तो ये भी पड़ा था। तो आज हम सोचे कि आज इसको चाहे कितना भी देर हो जाए, लेकिन हम आज गेहूं का काम करके और उसके बाद ही उठेंगे, क्योंकि आटा कई दिन से ये था कि लास्ट स्टेज पे था। और जब वॉशिंग मशीन का काम जब साढ़े बारह बजे स्टार्ट किए थे तो जाहिर सी बात है हमको दो तीन तो बज ही गया था। और अभी ना शाम का साढ़े चार हो रहा है। अब साढ़े चार बजे आप समझ सकते हैं कि ठंडी ठंडी हवा तो चल रही थी और धूप वूप कुछ भी नहीं था। तो बैठ चुके हैं गेहूं बीनने के लिए। और ये देखिए बीन के ऐसा नहीं है कि तुरंत बस बैठे और तुरंत ही बीन गया, तो हमको आधा तो घंटा लग ही गया था। तो यहाँ पे देखिए तो सारा गेहूं बीन उन के और सब पछोर के और रख दिए। तो ये जो गेहूं है ना, अब क्या है कि दोनों जो चादर का पहले अगर याद होगा तो हम ना दोनों चादर में हाफ हाफ करके गेहूँ सुखाए थे, तो अब ये काफ़ी ज़्यादा हैवी हो गया है, तो इनको कॉल कर दिए हैं, ये नीचे ही थे। तो बस आएंगे तो ये गेहूं उठा के ले जाएंगे, क्योंकि मेरे बस का नहीं है। तो गेहूं का ना जितना भी वो सब बचा हुआ है, तो हम पहले सोचे ना कि झाड़ दें नीचे, फिर हम सोचे लाओ इसको एक जगह पे करके रख देते हैं, क्योंकि कुछ ऐसा गेहूं था जो इसमें चटाई पे भी गिरा हुआ था, तो हम सोचे सब ना एक साइड में रख दें, तो जिससे क्या होगा कि चिड़िया उड़िया जो भी होगी तो वो लोग खा लेंगे, तो किसी कोई खा लेगा तो अच्छा ही है ना। और हम लोग के छत पे तो बहुत सारे कबूतर चिड़िया सब कोई आते रहते हैं, तो किसी का खाना हो जाएगा। तो ये देखिए हम साइड में ही ना डाल दे रहे हैं और उसके बाद सबको झाड़ ओढ़ के और चलिए जल्दी जल्दी चलते हैं। और हम स्वेटर भी नहीं पहने, रीज़न ये कि स्वेटर वेटर जितना भी था ना सब तो हम धो के डाल दिए हैं, क्योंकि एक साथ अभी जब मेरी तबीयत ख़राब हुआ था ना तो वॉशिंग मशीन ऑन ही नहीं किए थे, तो कुछ वो सब भी पड़ा हुआ था, तो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। एक दो दिन अगर नहीं काम करिए ना तो काफ़ी ज़्यादा बर्डन हो जाता है। तो ये गेहूं लेकर और चले गए हैं और हम लोग नीचे भी आ गए। तो नीचे आ गए तो ये बोले ना कि आज संडे है तो हम जब घर ही में हैं तो लाओ गेहूं को पीसने के लिए दे देते हैं, और पिसा के अगर सब्जी जब तक लेंगी तब तक अगर पिस जाएगा तो लेके भी आ जाएंगे, फिर बाद में ना ऑफिस ऑफिस वाला झमेला रहता है ना, तो फिर टाइम नहीं मिल पाता है। तो हम बोले अच्छा ठीक है चलिए चलते हैं। तो ये जो है ये गेहूं का बोरा नहीं है, गेहूं का बोरा ना जब हम इधर नीचे <laughs> सीढ़ी का साफ़ कर रहे थे ना, उसके बाद पता नहीं कहाँ रख दिए, मेरे ध्यान ही से उतर गया, ढूंढे तो इधर उधर लेकिन मिला नहीं। तो ये जो बोरा था ये भी साफ़ ही बोरा था, तो बस इसी को ये पोंछ के और इसी में गेहूँ भर देते हैं और लगे हाथ लेके चले जाते हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतना सारा गेहूँ पिसा रहा है, क्योंकि हम लोग के यहाँ उतना खपत नहीं है ना, जैसे हम लोग तीन ही लोग हैं तो उतना नहीं हो पाता है। तो हम इनसे पूछ रहे थे कि आधा आधा कर दें क्या, तो ये बोले कि नहीं लाओ एक ही बार में दे देते हैं। तो बीस बाईस किलो के लगभग होगा।
तो बस यहाँ पे बांध देते हैं और बांध के और फिर ले जाएंगे। ये अभी जिया सो रही थी तो जिया को भी साथ में लेके जाएंगे, क्योंकि अभी इधर का जो बाहर का ना रोड काफ़ी ख़राब है और गेहूं को पीछे पकड़ के बैठना पड़ेगा। तो बस ये दोनों तो निकल गए हैं गेहूं देने के लिए। और इधर ना अभी साढ़े पाँच के ही लगभग हो रहा था। तो आज क्या है ना, आज सारा दिन हम आराम भी नहीं किए और कुछ तो माइंड में जैसे वो था ना कि मोनू का देख के तो थोड़ा सा मेरा तबीयत अच्छा नहीं लग रहा था। तो हम सोचे ना कि अब एक बार ब्लैंकेट में घुस जाएंगे ना तो फिर उसके बाद नहीं मन करेगा कि उठ के काम करो इधर उधर। तो हम सोचे लाओ लगे हाँ तो खाना बनाओ ना के और उसके बाद ही बैठेंगे। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ पत्ता गोभी आलू मटर की सब्जी। मटर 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 <laughs> जब भी ऐसा देखते हैं ना तो मुझे वो वाली रील्स याद आ जाती है, मटर मटर। और सही बात है, ये हकीकत है कि ठंड के टाइम में ना कुछ भी बनाइए तो उसमें मटर ज़रूर होना चाहिए, चाहे मैगी बनाए, चाहे चावल को फ्राई करे, चाहे कुछ भी हो तो मटर ज़रूर, क्योंकि मटर तो भैया उसके बिना तो सब चीज़ अधूरी अधूरी सी लगती है। जैसे मेरे लिए ना हरा धनिया नहीं होता ना, जैसे लगता है कुछ भी रेसिपी बना लीजिए तो ऐसा लगता है ना कि अधूरा सा है थोड़ा सा, अगर दो भी पत्ती हरी धनिया की डाल दीजिए तो ऐसा लगता है कि कंप्लीट हो गया। तो वैसे ही है मटर के बिना सब्जी अधूरी अधूरी सी है। तो यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा चुके हैं, लगे हाथ सब्जी भी काटते जा रहे हैं, फटाफट हो जाएगा, ज़्यादा काम नहीं। अगर बनाने के लिए आप तैयार हैं और किचन में आ गई हैं तो उसके बाद तो जल्दी जल्दी काम हो ही जाता है। तो बर्तन नहीं धोए थे क्योंकि ऊपर वॉशिंग मशीन का काम किया और उसके बाद फिर खाना वाना खाए और उसके बाद फिर जैसा कि आपको पता ही है कि गेहूं बीनने बैठ गए थे तो बर्तन नहीं धोए थे। और आज दिन है संडे, तो संडे के दिन अधिकतर हम लोगों के यहाँ कुछ न कुछ बनता ही है नॉनवेज, और मैक्सिमम हम लोग के यहाँ मछली बनता है। तो आज ना मछली बना था, तो ज़्यादा मछली लेकर नहीं आए थे। रीज़न ये है ना कि ये मछली ही ले रहे थे, तभी इनको कॉल आ गया था कि मोनू का एक्सीडेंट हो गया। तो ये ना बस झटपट जितना था उतना लेके और उसके बाद ना फिर ये हॉस्पिटल चले गए थे। तो ज़्यादा नहीं था इसीलिए, नहीं तो अगर एक्स्ट्रा होता ना तो हम लोग का रात का भी काम हो ही जाता। तो यहाँ पे बर्तन वर्तन सब कुछ धो चुके हैं, सब्जी भी बन चुकी है। बर्तन पहले सब्जी चढ़ा के उसके बाद ही फिर बर्तन धोने लगे थे। तो लाइए आप लोग को दिखा देते हैं। तो ये देखिए मेरी सब्जी ना बन के एकदम रेडी हो चुकी है। साथ ही साथ में जो दूध वूध था ना वो दूध भी गर्म करके और रख चुके हैं और अपने लिए ना पानी गर्म कर रहे हैं, हाँ, क्योंकि अभी तबीयत ठीक हुआ ना, फिर भी गले में ना अजीब सा खराश खराश सा लग रहा था। तो हम सोचे कि गर्म पानी पी लेते हैं तो उससे आराम मिल जाएगा। और ठंडा पानी तो अब जाता ही नहीं है अंदर, ऐसा ना इतना ठंडा पानी हो गया है, तो थोड़ा सा गर्म कर लीजिए तो पानी पीने में अच्छा रहता है। और यहाँ पे सिफा आई हुई है, जिया का वेट कर रही थी, जाएगी जिया ना दूध लेने के लिए और साथ में इसको लेना है मकई।
तो बस यहाँ पे बैठ गई थी, बोली कि कोई नहीं है तो चलिए हम ही लोग गप सड़ाका करते हैं। और कल तो सीफा ना साड़ी पहन के आई थी, बड़ी एकदम बहुत ही प्यारी लग रही थी। और इसके स्कूल में ना एनुअल फंक्शन था तो उसके लिए तैयार हुई थी, लेकिन ना मेरी तबीयत अच्छी नहीं थी और फिर ध्यान से भी उतर गया था कि मैं कोई वीडियो वीडियो शूट करे। बहुत प्यारी लगी थी माशाअल्लाह, अच्छी लग रही थी, ये कह सकते हैं। तो बस यहाँ पे हम लोग बैठ के गप सड़ाका कर रहे थे और ये जिया का बुक वुक अपना देख के, और यहाँ पर ये लोग भी आ गए। और एक और बुरी खबर, पता नहीं क्या हो रहा है, ये ना सब्जी ले रहे थे, जैसे ही सब्जी लेना स्टार्ट ही किए थे तो इनका पैर ना जो एक्सीडेंट हुआ था तो वो वाला दर्द ना फिर से उठ गया था, तो ये चल ही नहीं पा रहे थे। जैसे तैसे जितना भी बताए कि आधा अधूरा जो भी सब्जी मिला वो जिया ही ले ली। ये एक जगह थे, यानी कि वहीं पे खड़े थे, लेकिन कुछ ज़्यादा सब्जी ले नहीं पाए। आलू आलू प्याज है, शिमला मिर्च है, गोभी है, बीन्स है और सेम है बस, और कुछ भी नहीं है। तो ये आके लेट गए हैं क्योंकि इनसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। और मैं यहाँ पे चाय चढ़ा रही थी क्योंकि हम लोग चाय भी नहीं पिए थे, तो ये ऊपर से ठंड से आए ना, तो बोले कि पहले चाय बना दो। और हम यहाँ पे ना तेल इनके लिए पका रहे हैं क्योंकि अजवाइन और लहसुन वाला जो तेल होता है ना, तो कोई भी दर्द के लिए ना ये बहुत ही ज़्यादा आराम दे देता है, क्योंकि गर्म होता है ना, तो जब तेल की गर्म तेल की मालिश करिए तो आराम हो जाता है, लेकिन इनको ना जल्दी आराम भी नहीं होता है क्योंकि ये जो दर्द अब जो एक्सीडेंट वाला जो दर्द उठ गया है ना, तो अब चाहे ठंड हो चाहे जो भी, अगर उस पर जोर पड़ेगा तो वो दर्द होगा ही। तो यहाँ पे इनके लिए तेल भी पका रहे हैं और साथ ही साथ में ना चाय भी बना रहे हैं। तो यहाँ पे तेल तो पका चुके हैं, चाय अभी खौल रही है, तो ये बोले चाय पी लो उसके बाद फिर लगाना। तो चाय चाय छान लेते हैं और उसके बाद फिर इनको तेल लगाते हैं। तो चाय पी लेते हैं क्योंकि चाय पीने से ना एनर्जी ड्रिंक है ना मेरी, तो मुझे एनर्जी आ जाएगा। और अब तो ना जो पहले का और अब में काफ़ी ज़्यादा अंतर भी तो हो गया, उतना ज़ोर नहीं लगता है जितना पहले शरीर में था। तो हम तो भाई ज़ोर लगता था, लेकिन हाँ जितना भी होता है तो मैं करने के लिए हमेशा तैयार रहती हूँ, क्योंकि हम लोग अगर एक दूसरे का दुख नहीं बांटेंगे तो कौन बांटेगा। कभी अगर मुझे कोई दिक्कत होता है तो ये भी हमेशा खड़े रहते हैं। यही होता है, यही ज़िंदगी है, एक दूसरे का सहारा। लेकिन हाँ बस ये कि आज हम लोग के यहाँ कोई भी ऐसा सेलिब्रेशन नहीं, और आज ये ना पार्टी में भी नहीं जा रहे हैं, न्यू ईयर का यहाँ पे सेलिब्रेशन भी है ना, लेकिन ये जा नहीं रहे क्योंकि इनके पैर में भी दर्द है और इनको अच्छा भी नहीं लग रहा था, मोनू का भी जो एक्सीडेंट, तो ये बोले ना कि आज हम कहीं नहीं जाएंगे।
तो बस यहाँ पे चाय भी रख चुके हैं और तेल भी ला के रख चुके हैं और ठंड इतनी ज़्यादा है कि इतना तेल अच्छा खासा गर्म तेल लेकर आए थे, लेकिन ना वो जब तक हम तेल लगाना शुरू किए तब तक एकदम तेल ना ठंडी हो गई थी। तो जिया भी बैठी है और जिया बता रही थी वहाँ का कि जब सब्जी लेने के लिए गए तो क्या क्या हुआ, क्या क्या तो हो जाता है। इंसान यहाँ से जब निकलता है तो कुछ सोच के नहीं निकलता है, कुछ भी कभी भी हो सकता है। ये देखिए इनको दिक्कत बहुत हो रही थी, रात भर ये ना सोए नहीं है दर्द से, उनके कुछ है लेकिन ना वो हम लोग जब हॉस्पिटल में दिखाए, एक्सरे भी करवाए, लेकिन कुछ भी नहीं उसमें निकला। तो जब कुछ निकला ही नहीं तो डॉक्टर क्या इलाज करेगा, कुछ समझ में नहीं आया कि आखिर प्रॉब्लम है कहाँ। तो यहाँ पे जैसे ही तेल लगाना स्टार्ट किए तो तेल ठंडा था, तो जिया फिर से तेल गरम करके लेकर आ गई है। और यहाँ आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या हम लोग लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये बात हो रही थी कि मेरा सारा नया सूट वूट ना जिया ले ली, क्योंकि अब माशाल्लाह दोनों का साइज़ एक ही है।
तो खाना वाना बना के और फिर जाके हम सोचे थे ना कि थोड़ा देर सुकून से बैठेंगे, लेकिन ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ठंड ना आज बहुत ज़्यादा ठंड है। तो इनको ना वो क्या बोलते हैं, घुगनी खाने का मन था, लेकिन मैं बोलने जा रही थी निमोना, क्योंकि बहुत लोग ना अपने यहाँ निमोना बोलते हैं, लेकिन हम लोग क्या ना घुगनी बोलते हैं, तो इनको ना घुगनी खाने का मन है, तो इसी के लिए आ गए हैं कि गर्मा गर्म घुगनी बना देते हैं। वैसे मेरा मन तो नहीं कर रहा था, एक बार ब्लैंकेट में घुसने के बाद ना फिर मन नहीं करता है कि कोई चीज़ बनाओ, लेकिन अब क्या करे बनाना। <laughs> तो यही है, तो चलिए घुगनी बना देते हैं।
तो चलिए फटाफट फिर से घुगनी बना ले, फिर से मतलब कि अभी एक बार खाना बना के चले गए हैं और उसके बाद अभी मैं बता रही थी ना मटर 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 <laughs> लीजिए फिर से मटर, और यहाँ पे घुगनी बन के तैयार हो चुका है। और साथ में ना एक बार फिर से इनका डिमांड था चाय पीने का। ठंड में तो कितनी बार भी चाय बन जाए ना तो कम ही लगता है, ऐसा लगता है कि चलो फिर से चाय बन जाए। और शादी ब्याह में तो और भी ज़्यादा अजीब है कि चाय अगर एक कप भी चढ़ रहा हो ना और गलती से किसी से पूछ ली चाय पीना, उसके बाद तो भगौना भगौना चाय भी ना कम पड़ जाती। कोई भी मना नहीं करता है कि हाँ चाय नहीं पीना है। तो ये सब चाय का है, जिसको आदत है उसके लिए तो भैया चाय अमृत है, वो एनर्जी ड्रिंक है। और बाकी जो नहीं पीता है तो उसकी तो बात ही पता नहीं कैसे लोग रह, रह लेते हैं। चाय का आदत नहीं है ना, वो अलग बात है, लेकिन फिर भी हम लोग को तो कितनी बार भी दे दीजिए तो मज़ा आ जाए। और यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे कि दो ही प्लेट निकली है, मेरी प्लेट नहीं है, क्योंकि मैं ना मटर वटर थोड़ा सा कम ही खाती हूँ, थोड़ा सा डर लगता है क्योंकि मेरे फिर सर में दर्द होने लगती है ना, तो फिर उसका कोई भी इलाज ही नहीं हो पाता है, तो इसीलिए हमको ये सब चीज़ से थोड़ा सा भागते हैं।
तो हम नहीं खाएंगे, यहाँ इन लोग के लिए बना दिए हैं और बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनी थी। हम खाए नहीं, लेकिन ये लोग बता रहे थे कि बहुत ही अच्छा है, इसमें मटर आलू और सब कुछ है। तो ऊपर से ना अगर भुना हुआ जीरा और काला नमक डाल दीजिए ना तो टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है, या तो चाट मसाला भी डाल दीजिए तो भी आपकी जो रेसिपी है उसमें चार चांद लग जाएगा। तो ये लोग को देने के लिए चले गए थे और चलिए हम चाय भी बना लेते हैं। तो आज का vlog भी यहीं पर एंड करेंगे। I hope कि आज का vlog आप लोग को अच्छा लगा होगा। और एंड करने से पहले आप सभी को नए साल की बहुत सारी शुभकामनाएं और अल्लाह ताला से यही दुआ करेंगे कि ये नया साल आप सबके लिए बहुत सारी खुशियां लाए और जो भी ख्वाहिशें अधूरी रह गई होंगी इस साल पूरा हो जाए। फिर मिलेंगे, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।